गुद मॉनिंग डियर चिल्ड्रेन हाव और यू कैसे हैं आज हम लोग पढ़ेंगे अक्षर घ्र क्या पढ़ेंगे कौन सा अक्षर अक्षर घ्र उससे पहले हम लोग जो पहले पढ़ें अक्षर उसकी रीडिंग करेंगे ठीक है चलिए सब लोग बोलें माम के साथ कासे कबूतर खासे खर्गोष गासे कमला एक परोद बोलिए कासे कबूतर खासे खर्गोष गासे गमला जो बताए गासे गमला के बाद कौन सा अक्षर आता है गासे गमला के बाद क्या आता है गासे क्या है यह गासे घर क्या है बिट्या गासे घर एक बार और बोले सब लो गासे कबूतर गासे खरबोस गासे गमला गासे घर और क्या क्या होता है गासे देखे मैं आमने या बनाया है न चल्ट क्या ये घा घा से ये कौन सा चित्र है बताए घा से घड़ी क्या ये घड़ी घा से घर घा से घड़ा फिर एक बार बोले घा से घड़ी घड़ी होती है न सब क्या लगी रहती है दिवाल पे क्या ये घा से घड़ी घा से घर सब लो रहते हैं न घर में क्या ये घा से घर घा से घड़ा क्या है यह घड़ा जिसमें पानी बरके रखा जाता है मिट्टी का होता है न घड़ा सब के आवगा सब देखे होंगे न बिटा एक बार और बोलिए घ़से धड़ी घ़से घर घ़से घड़ा और क्या होता है घ़से बिटा घ़से घड़ियाल और क्या होता है बताईए और क्या होता है बताऊ जले जले एक बार और बोलिए घा से घड़ी घा से घर घा से घड़ा सब लोग घर से क्या क्या होता है इसमें बनाए पिक्चर ना मैंने घर से वो याद करेंगे ठीक है कोई भी बक्चा पिक्चित्र नहीं बनाएगा ठीक है बस इसको घर से क्या क्या होता है उसको याद करना है ठीक है इसको याद करिए को बच्चे से और वीडियो बनाएए औ मैम को सेंट करिए और देखिए और घर से क्या क्या होता है ठीक है वो बताइए आप लो एक बार और मैम के साथ बोलिए घर से घड़ी घर से घर से खड़ा घर से घड़ियाल और पताइए क्या क्या होता है ठीक होता है इसको अच्छे से याद करिए और वीडियो बना आईए, मैं हमको सेंट करिए अपने नाम के साथ ओके